Hallelujah, praise the Lord. प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में। आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। आज का ये वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखा गया है। इन वचनों में पवित्र आत्मा के द्वारा पवित्र बाइबल में से गहरे भेदों को बताया गया है और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे तो इन वचनों के जरिए से परमेश्वर का आत्मा आपसे बात करेगा और आप अपनी प्रार्थनाओं को उत्तर लेने पाएंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का पवित्र वचन, सूखे उपवास शैतानी नियमों को तोड़ते हैं। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन योएल 2 अध्याय उसके 12 और 13 वचन में लिखा है, तो भी यहोवा की ये वाणी है, अभी भी सुनो, उपवास के रोते पीटते अपने मन से फिरकर मेरे पास आओ, अपने वस्त्र नहीं अपने मन ही को फाड़कर अपने परमेश्वर की ओर फिरो, क्योंकि वह अनुग्रहकारी, दयालु, विलंब से क्रोध करने वाला, करुणा निधान और दुख देकर पछताने वाला है। मेरे प्रियो, सूखा उपवास रखना आपके लिए एक हथियार है जिसमें आप कोई खाना नहीं खाते और ना ही पानी पीते हैं। आप परमेश्वर की उपस्थिति में रहते हैं और प्रार्थना करते हैं। अगर आपने किसी युद्ध को जीतना है या आपका कोई काम है या कोई दुश्मन आपके सामने खड़ा है और आपको उस पर विजय प्राप्त करनी है, तो आपको यहाँ सूखे उपवास की जरूरत पड़ती है। उपवास का मतलब है अपने मन को फिराना। जब एस्तर ने इसका आत्मिक कारण देखा कि मेरे लोगों को जो सजा मिली है उसका कारण पाप है, उसने 3 दिन रात पानी नहीं पिया और उपवास रखा, तो परमेश्वर ने उसकी पूरी यहूदी जाति को बचाया। दानियल ने जो उपवास रखे थे वह 21 दिन के उपवास थे। उसमें से उसने कोई स्वादिष्ट वस्तु नहीं खाई, सिर्फ उसने कड़वी चीजें खाई थी, कोई अच्छा खाना नहीं खाया था और अपने आप को संसार से दूर रखा। ये दानियल का उपवास था। मूसा ने 40 दिन रात ना कुछ खाया ना कुछ पिया। परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह ने 40 दिन 40 रात निराहार रहा और उपवास रखे।
मेरे प्रियो, उपवास एक हथियार है आपके लिए, लेकिन अगर आप मन फिराए हुए नहीं हैं तो ये उपवास आपके किसी काम के नहीं है। और अगर आपने मन फिराया हुआ है और आप परमेश्वर के साथ एक मन खड़े हैं तो ये आपके बड़े काम के हैं। ये आपको विजय करेंगे और ये बड़ी चीज़ों को, नियमों को आपके लिए बदल देंगे। राजा शशरिया के पास कोई भी उसकी मर्जी के बिना नहीं जा सकता था और रानी एस्तर ने कहा कि मैं उपवास रखूंगी और नियम के विरुद्ध जाऊंगी, और वह गई और पूरी यहूदी कौम को छुड़ाने का कारण ठहरी। आज शैतान ने आपके परिवार में नियम बनाकर रखे हैं कि कोई विदेश नहीं जा सकता, किसी के विवाहित जिंदगी में खुशहाली नहीं आ सकती। अगर आप उसके नियमों को तोड़ना चाहते हैं तो आपको उपवास की ज़रूरत है। अपने परिवार के लिए, लोगों के लिए, अपनी चर्च के लिए, अपने दर्शन के लिए आपको उपवास रखने पड़ेंगे। ये मुश्किल तो है लेकिन असंभव नहीं है। अगर परमेश्वर आपके साथ खड़ा हो तो वह आपको जीत के साथ खड़ा करेगा। इस दुनिया में बेचारों के लिए कोई जगह नहीं है, क्योंकि आपका दुश्मन शैतान आपके आंसुओं से प्रभावित नहीं होता। वह टूटता नहीं है, वह खुश होता है। अपने आप को दुखी, लाचार और बेचारे मत बनाओ। पवित्रता में आकर ऐसे उपवास प्रार्थना करो कि शैतान की हड्डियां टूट जाए। सूखे उपवास ये आपके सामने उस चीज को झुका देगा जो झुक नहीं रही, जो चीज खत्म नहीं हो रही उसे खत्म कर देगा। पवित्र बाइबल कहती है कि जो आपके सामने पीतल का धनुष है वह उसे मोड़ देगा। जो आपको अपने जीवन के कुछ मसलों में आपको मुश्किल में लाते हैं, वह सूखे उपवास उन्हें बदल देंगे। परमेश्वर ने कहा, अपने मन को फाड़कर उपवास के साथ रोते पीटते मेरे पास आओ। वह नीनवे का राजा जो पाप से भरा हुआ था, योना नबी की बात सुनकर उसने ढिंडोरा पिटवाया कि कोई व्यक्ति, कोई गाय भी पानी नहीं पिएगी, तुम्हारा दूध पीता बच्चा भी कुछ नहीं तब तक खाए पिएगा। और लिखा है, उन्होंने अपना मन फाड़कर टाट ओढ़कर उपवास किया और परमेश्वर ने उन लाखों लोगों को छोड़ दिया जिन्हें परमेश्वर नाश करने वाला था। उपवास व्यभिचार को तोड़ देगा, चोरी को तोड़ देगा। परमेश्वर जब आपको अलग ही स्तर पर लेकर जाना चाहता है तो वह आपसे और मेहनत को मांगता है और समर्पण को मांगता है, क्योंकि अगर आपका जीवन परमेश्वर को समर्पित नहीं तो वह अव्यवस्था को समर्पित होगा। इसलिए वह आपके साथ होगा, आपको दुखों में, दर्द में वह आपको छोड़ेगा नहीं, वह आपको मजबूत करके खड़ा करेगा। आमीन।
पवित्र वचनों के अनुसार प्रार्थना। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ। परमेश्वर पिता, मैं प्रार्थना करती हूँ आप मुझे ऐसी सामर्थ्य दीजिए कि मैं आपकी उपस्थिति में घंटों समय व्यतीत कर सकूं और सूखे उपवास रखकर दुष्ट आत्मा के अटैक से आज़ाद हो सकूं। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थ्य नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इन पवित्र वचनों के पढ़े और सुने जाने के द्वारा और इन पर मनन करने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुताई से आशीषित करे। सबको जय मसीह की। God bless you all.